अरे अरे मिल गया फाइनली मिल गया बहुत देड़ से इसको ढूंडा जा रहा था कहा है तो अभी आजाना अभी करवा देते हैं एड़ी तो करना है खली करोगे तब ना होगा रखे रखे थोड़ी हो जाएगा हेलो एवरीवान कैसे हैं आप सबी तो आज दिन है संडे और अभी बज़ रहे हैं सामके साड़ी इच्छे और मैं पोनिच है कि आसपास ना सो के उठी और जैसे ही सो के उठी तो इन्होंने बोला नीचे चलो बायो मैट्रिक करवाना है क्योंकि आज कल ना हमेशा जो है बिल्डिंग का जो गेट है वो बंद रहता है तो जब भी बंद रहता है ना तो हम उपर नहीं आ सकते हैं हम लोग ढूंडने में लग गए थे और तब तक वो जो है ना मैनेजमेंट जो यहां पर समालते हैं वो भी कहीं चले गए थे तो आज उसका काम अटक गया लेकिन हम दोनों का हो गया तो यह बहुत जरूरी था नहीं तो क्या है ना कि फिर मूँ देखते बैठना पड़ता है कि अरे कोई आएगा तब भना गेट खोलेगा तब हम उपर आएंगे तो बस अभी मैं संग के संगना नीचे गई थी तो दूद लेके आई हूँ और काफी दिन हो गए थे आयन बार-बार बोल रहा था कि पाओ भाजी बना दो तो अभी पित्र पक्ष चल रहे थे तो इसलिए मेरा बिलकुल मन नहीं था कि मैं बनाओं लेकिन आज ममी बोली कि आज सुमारे यां किसी का श्राद नहीं है तो बना दो कोई दोस नहीं है बच्चा बोल रहा है तो क्या करूगी तो बस मैं नीचे गई तो पाओ वेगे रहे लेकर की आई और गाजर नहीं थी आज सबजी में क्योंकि आज सबजी मंडी जाके आए थे ना तो वहाँ पे गाजर मिली ही नहीं तो बस वो सकिप हो गई थी और मटर अभी आ भी नीरे और फ्रोजन वाला ना मैं अभी लाना भी भूल गई तो भाजी में ना स्रीफ मटर सकिप हो जाएगी बाकी सारी सबजीयां है घर में और गाजर अभी मैं नीचे से ले आई थी तो शाम हो गई थी चाय की सबको मन में हो रही थी तो बस आते ही मैंने एक तरफ जो है चाय चड़ा दे और आज मैंने पहनी है ये ब्लू कलर की कुर्टी और इस कुर्टी के लिए ना मुझसे किसी ने पूछा था कि आपने ये कुर्टी कहां से मंगाई कितने की आई थी और इसका फेवरिक कैसा है तो मैंने सोचा चलो आज मैं आप लोगे साथ शेयर कर देती हूँ तो मैं ये कुर्टी ना मिंतरा से मंगाई थी और ये कुछ ना 600 रुपे के आसपास की थी काफी दिन हो गए तो मुझे एक्जेक्ट इसका रेट पता नहीं है और काफी अच्छी ह ये गर्मियों में भी चलती है अभी तो यहां का मौसम अच्छा है तो यहां पी इतना पता नहीं चलता है फेवरिक इसका जो है वो रियोन का है और हलका है तो मुझे ये कुर्टी ना प्रसनली बहुत अच्छी लगी थी और इसकी प्रिंट भी काफी खुबसूरत है अब मैं बना रही हूं भाजी तो भाजी आज मैं किस तरीके से बना रही हूं आपके साथ भी शेयर कर देती हूं तो देखिए मैंने आज एक गलती कर दी वो गलती आप मत कीजिएगा कि लोहे के कडाई में अगर आप बनाओगे ना तो फटाफट से ही बनाते से ही ना बी कि उसमें बड़ती है इस सब्सक्राब, तो काली हो väldigt जाती है। तो आज वही हुआ। को बाथ नहीं है। लेकिन ओड उसमें ना फी खुछ स्थोचे किया। उसमें्ड मिल्च को वही लिया है। तो मैळों धरी कीया था। और फूल गुबी को मैंने क्या किया, कद्दू कस कर लिया था, मतलब दो हीच कद्दू कस की, एक तो गाजर और दूसरी फूल गुबी, और बस दोनों पहले हरी-हरी कि सबजी आ बनाती हूं बॉयल बहुत कम करती हूं बस मैंने इस इपरेट आलू ही बॉयल किया था तो आलू उबल चुके हैं अब बस मैं छील ली और छील करके मैस कर ली हूँ अब ये जब सबजी शीच जाएगी ना उसके बाद में मैं मैं अलू डाल दूँगी और अपने अकॉर्डिंग मैंने बीश-बीश में नमक डाला है। मैंने दिखाया नहीं आप लोगों को। अपने पानी नमक जाए गाल लास में जब पानी दालूगी तो अपने एकॉर्डिंग बाद में भी नमक जाएगा। इसके आय जाए लाइकन है उसे भी प्रेस कर लीजेगा ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले और आज का वीडियो व्लॉग अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और देखिए शाम का टाइम है अभी 7.30 बज रहे हैं मैं चाय पीने के बाद थोड़ा बहुत इदर उदर करी और तुरत किचन में लग गई क्योंकि कुछ भी अगर रोटी सब्जी तो क्या है न जल्दी बन जाती है कि एक दब सब्जी छोंक दी है आटा लगावा है रोटिया सेक ली लेकिन अगर इस तरी की कि कोई ताम जाम वाली चीजें बनाओ तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है और कल है मंडे आयन को जाना है स्कूल तो मैं सोचती हूँ कि टाइम पे खिला पिला कि उसे सुला दूं और खाने के बाद चोका साफ करने के बाद थोड़ा टाइम में उसे देखती हूँ कि उसने क्या रखा है बुक्स वे गेर है, रूटीन उसका क्या है कल का, ताकि कुछ मिस हो तो मैं उसे याद दिला दूँ, हलाकि वो अब इतना बड़ा हो गया है, कि खुद अपनी सारी चीजों को कर लेता है, लेकिन मा हुना मन नहीं मानता है, बच्चों को देखना मा का फर्च बनता है, बस मैं आज को थोड़ा सा तेज कर दिया है, और लोहे की कड़ाई में मैं बनाई थी, बाजी अच्छी बनेगी, पिछली बार भी मैंने बनाई थी, लोहे की मैं जब लास्ट टाइम बनाई थी, लेकिन इस बार पता नहीं क्या हुआ, कि हलकी सी न, कड़ाई ने कलर छोड़ा, औ तो यहां पे देखिए मैंने दूबारे से जो है, ओएल डाला है इसमें और उसके बाद में इसमें लहसन और प्याज एक ही प्याज लिया, पांच-सात लहसन की कली, अच्छी से बुन लेंगे, और उसके बाद में डाल दूँगी, अद्रक और हरीमिश, उसे भी अच्छी तो बस देखें यहां पर मैंने अच्छी से सारी चीजों को भून लिया नमक दे दिया था भी इसमें थोड़ा सा उसके बाद अब मैं इसमें डाल दूंगी टमाटर इसे भी हम अच्छी से मिला लेंगे का बाद कहते सी तो यह देखें बाजी बिलकुल बन के तयार भी है सब्सक्राइब कर लिए लास्ट में आप यह काम मत करेंगा पहले ही कर लीजेगा ताकि इसका कलर अच्छा आए और बस अब मैं पाउ सेकूंगी और फटा फटी लोगों को खिलाऊंगी और मैंना तीन पैकेट लेकर क्याई थी पाउ की एक एक्स्ट्रा ले आई थी कल सुभ करने लगता है तो मैं थोड़ा बेसी ही बनाती हूं अगर स्कूल जाना होता है तो बच्चे को टिफिन में दे देती हूं नहीं तो वह घर पे खा लेता है और अभी मैं इसकी एक्सपाइरी डेट देख रहे थी क्योंकि मुझे ना ब्रेड पाउ ये सब में बड़ा डाउट रहता है मैं कोई भी चीज इस तरीके की लेके आती हूं तो पहले उसकी मैनुफेक्ट्रिंग और उसकी एक्सपाइरी जरूर चेक करती हूं क्योंकि ना क्या हुआ था मेरे साथ मैं बताती हूं आपको हम लोग डी मांट गये थे शौपिंग करने के लिए घर की ग्रॉसरी तो वहीं से ना मैं पाउ लेकर के आ गई थी और वो पाउ एक्सपाइर हो गये थे वहां रखे रहते हैं बल्क में तो शायद हो गयोंगे तो क्या हुआ कि मेरी और एन की हम दोनों की ही तबेत खराब हो गई थी हम लोगों को फूट पॉइजन हो गया था तब से ना मैं बहुत ज़्यादा सचेत हो गई अब दुबारे जब भी लेके आती हूं ना तो मैं चेक कर लेती हूं हलाकि नीचे जो सूपर मार्केट है वहां पे तो ज तो बस यहां पे मैंने प्लेट लगा दी है आयन की और आयन के पापा की वो दुनों साथ में खाएंगे और तब तक में और पाव से एक लूँगी तो आजाएए आप लोग भी पाव भाजी खा लीजिए तो बस इस व्लोग को में यहीं पे एंड करती हूँ आप से मिलूंगी अगले एक अच्छे से व्लोग के साथ में तब तक के लिए टेक कियर बबाई एंड लव यू ओल